अगली खबर है महाराष्ट्र के हिंगोली जिले में, जहाँ लगातार हो रही चोरी की वारदातों ने पुलिस के सामने एक बड़ी समस्या खड़ी कर दी थी। कथित आरोपियों तक पहुँच पाने में पुलिस चप्पे चप्पे दबीज दे रही थी, लेकिन दिमाग से शातिर आरोपी पुलिस के हत्थे नहीं चढ़ पा रहा था। पिछले कई दिनों से हिंगोली में हो रही मोबाइल चोरी की शिकायतों को देखते हुए पुलिस ने शातिर बदमाशों की धरपकड़ के लिए एक विशेष अभियान की शुरुआत की और आखिरकार पुलिस को इस आरोपी तक पहुँचने में कामयाबी भी मिल गई। नीले कलर का नकाब पहने और जमीन पर बैठे घुटनों के बल पर इस आरोपी के पास से पुलिस ने एक दो नहीं बल्कि 21 एंड्रॉइड mobile phone बरामद किए हैं, जिसकी कीमत तकरीबन तीन लाख पंद्रह हजार रुपए के आसपास आंकी जा रही है। फिलहाल Hingoli police गिरफ्तार आरोपी के गिरोह के बाकी सदस्यों का पता लगाने में जुटी है, क्योंकि पुलिस को अंदेशा है इस बात का कि गिरफ्तार किया गया यह शख्स किसी बड़े गिरोह का सदस्य हो सकता था, हो सकता है जो चोरी जैसी बड़ी वारदातों को अंजाम दिया करते हैं। दरअसल police sub inspector Uday Khanderao, Shivsam Gheware, Bhagwan Adhe, Vitthal Kale समेत कई पुलिस अधिकारियों की टीम ने गुप्त सूचना के आधार पर अलग-अलग इलाकों में जाल बिछाया और मुखबिर की निशानदेही पर इस शख्स को अपनी हिरासत में लिया। और जब इससे पूछताछ की गई तो पहले तो पुलिस को इसने यहां वहां घुमाने की कोशिश की, लेकिन जब पुलिस ने सख्ती बल का प्रयोग किया तो ये टूट गया और इसने किसी रट्टू तोते की तरह अपना गुनाह कबूल कर लिया। और बड़े पैमाने पर पुलिस ने इसके पास चोरी किए गए एंड्रॉइड मोबाइल बरामद किए हैं, जिसकी कीमत सवा तीन लाख रुपए के आसपास बताई जा रही है।
और इस टोली में अभी तीन आरोपी का नाम सामने आए। एक जो मेन आरोपी है माधव किशन भोसले, अभी पुलिस कस्टडी में है, और उसके साथ दो और आरोपी है जो रावण भोसले है, अभी फिलहाल फरार है, और तीसरा आरोपी जो विलास शिंदे अभी जेल में है। तो ये तीनों आरोपी, इसके साथ और भी आरोपी हो सकता है, और इनके इनके ऊपर बहुत सारे गुने हैं। ये तेलंगाना में भी कुछ दिन उधर जेल में रह चुके हैं और इंटर स्टेट ये गैंग ऑपरेट करता है। अभी हमारे पास कुरुंडा पुलिस स्टेशन में एक चोरी का ऑफेंस दाखिल हुआ था और उसका उस ऑफेंस का मोबाइल और अन्य और 20 और मोबाइल हम अभी रिकवर किया है। टोटल 21 मोबाइल अभी पुलिस रिकवर किया है और इसका प्रॉपर्टी वैल्यू थ्री।